सोंग रपोड़ करके देखेंगे अब अब भी बताते हैं आपको है गाइज वेलकम बैक टू एनेदर विलोग स्वागत है दोस्तों आपका हमारे नए विलोग में और आज का विलोग दोस्तों बहुत ज्यादा स्पेशल होने वाला इसलिए वीडियो को पूरा जुरूर देखना और आज मैं खड़ा हूं आप विशाल भाई के घर की छत के उपर और आपको बता दू विशाल है जो भाई ने अपने घर पर एक स्टूडियो बना रखा है तो चलिए नीचे चलते हैं आपको आज हम दिखाएंगे कि एक गाना एक सोंग कैसे रिकोर्ड होता है पूरा प्रसीजर दिखाएंगे आपको क्या क्या करना पड़ता है क्य आपके स्टूडियो में होता है तो चलिए नीचे चलते हैं फिर यह स्टूडियो तो चलिए अंदर चलते हैं और ध्यान रहे स्टूडियो का अंदर चपल लेना बिल्कुल भी डाउड नहीं होता तो इसलिए हम चपल लिकाल रहे हैं बाहर ठीक है तो चलते हैं अंदर और हम पहले यहाँ पर थोड़ा light white दिखाते हैं दे रहा है थोड़ा था ना तो भाई यह light जग चुकी है और अब थोड़े से एक दो स्वाल पुछेंगे विशाल भाई से तो चलिए यह रहे विशाल भाई और मैं डिस्क्रिप्शन में इनके चैनल का लिंक जरूर डालूंगा और इनके अभी सौंग आ है आठ या दस दस है आठ आठ सोंग आ रहे हैं तो पूरी अल्बम आ रही है और जरूर जा के देखना और प्लीज भाई का चैनल जरूर सब्सक्राइब करना और अभी हम पूस्ते हैं तो अभी पहला स्वाल हमारे है कि भाई अंदर क्या लगा रहा आपने गुद्ध्य ट सारी के देखिये दोस्तों सारी तरस फॉरम लगी या यह देखिया स्पंज ६ब्रोम पर से लेकर निचे तक आपको चारो तरफ आपको यही देखने को मिलेगी चारो तरस पहले टाकि हमारी वोई सोती है जो जासे कमरे में हम बोलते है तो वह दवारा गुंजती है ना त तो वो भी दिखाएंगे आपको भी, विशाल बाई हमें बताइए कि आपने singing कहा से सिखी, singing तो मैंने खह सिखी नहीं मैंने अपनितनी, मसलिब नहीं एलब मतलुद अइसे की गाते रहते हैं, गाने सुममके सुममके, पर मैंने studio का वर्ग सिख ए जो मैंने मौहाली studio हमारा WS studio के नाम से अजाद नाम है मेरे सर का अजाद भी है उनसे ही मैंने सिख ए स्टूडियो का सारा WS studio WS studio से सिख ए और सर का नाम अजाद नाम है तो भाईयों विशाल बाई और उनकी पूरी टीम की एक एल्बम आरी है उसमें आर्ट सोंग है और उस सोंग में एक सोंग है बदनाम फर्स सोंग ना उस उन सभी सोंग में पहला सोंग है जो बदनाम है बदनाम है उस सोंग का नाम ही बदनाम है और हमारी दूआ है कि वह इतना बदनाम हो कि हर बंदय तक पहुंच जाए है ना बदनाम हो के तेरे पिछे की तिया लड़या कुछ मिले हानी प्यार भी बगाना हो गया मैंनू केंदी सी तु किता तैनू प्यार सचाए हो सचे आशिकानू मरे आजमाना हो गया तो भाई यह चलो अब हम आपको एक चीज दिखाते हैं चलो भाई विशाल भाई दिखाएंगे मुझे तो कुछ पता नहीं है तो सबसे पहले मैं दिखाता हूं मुझे मेरा प्यूटर और इसकी स्पेसिगेशन है यह i9 प्रोसेसर है 10th generation और इसकी कोस्ट है जो मुझे एक लाख पचास हजार तक पड़ी है सबसे पूरे स्टूडियो में सबसे नहींगी चीज ही है एक लाख पचास हजार रुपे का है बाई PC ओके तो यह LED है और सबसे पहले मैं बता जिता हूं कि जो basic जिन्होंने सीखना है उनके लिए नहीं है यह उनको इतने पैसे खर्च करना की कोई जरूरत नहीं है जब आप अच्छे प्रजेक्ट बनाने लग जो तब यह जरूरत है पहले मैं भी यह laptop है मेरा इसी वहीं मैंने काम किया पहले स्टार्टिंग मैंने सब कुछ इसी से किया बहुत covers और जो मैं मैं आता था सब इसी से बनाता था और भाई आपको एक बात और बटारे भाई कह रहा है कि अभी वह आपके लिए नहीं है PC जब आप अच्छी knowledge सीख जाओगे तो आपके लिए है वह भाई पहले laptop पे करता थ तो यार आप पहले सिखो उसके बाद आप दीरे-दीरे समान परचेज करना क्योंकि पहले ही पैसे लगा कोई फैदा नहीं है और यह है बाई की मोनीटर है यह कितने का पड़ा बाई आपको 21,000 का 21,000 का 21,000 का 21,000 का 21,000 का LG का मोनीटर है 27,000 का मोनीटर है 21,000 का पड़ा है भाई को इसमें हम वीडियो एडिट वह अभी तर सके अच्छे कलर्स आते हैं इसके अंदर इसलिए इसकी कोश्ट थोड़ी थोड़ी महंगी है इसे बड़ी एलेडी मिल जाती है 13-14,000 गो थोड़ा सची कोर्स एक वीडियो एडिट के लिए नहीं सही है वैसी अच्छा है जैसे हम कवर्स के जो वीडियो आते हैं या अपने कुछ भी तो इसी में आ इडिट कर लेते हैं जेरी तहलों वीडियिए और अजा एका करिण एक लगा है उस साइड इनकी मतलब क्वाल्टि क्या है? यह पेस्ट कोल्टी है 5-inch monitor में सबसे अच्छे monitor है यह बजट में सबसे बेस्ट मुनिटर है यह फाइव इंची और इनका उनकी कोश्ट पड़ी थे मुझे और अब आपको दिखाते हैं माइक भाई के पास कौन सा माइक है यह बेसिक सा माइक है कोई इतना महेंगा माइक नहीं है MXL 770 है इसका मोडल और यह इसकी कोश्ट है 8-10,000 के बीच की होगी और यह साउंड कार यह बहुत जरूरी है इसके अंदर यह माइक से इंपूट लेके कम्प्यूटर में जाता है कम्प्यूटर से आके फिर यह मोडिटर स्पिकर से बाहर आती है साउंड और यह हमारे हैटफोन और यह बेसिक से अच्छे हैं सबसे स्टार्टिंग के लिए बहुत अच्छे हैं और भाई प्लीज इस वीडियो में बार बार ब assessments कि मेरे श्टूडियो का समान देखके ऑपने घरवारों से जीद मज करना ठीक है कि हमें भी इसा श्टूडियो बनाना हैying विशाल भाई ने तीन साल लगे श्टूडियो बिनने में सीख रहे हैं तो आप एक लैप् टॉप से स्टार्ट कर सक सब कुछ आप देख सकते हैं आज इनकी मैंनत यहां पर है तो चलिए अब आपको हम और कुछ ज्यादा बहुत नहीं करेंगे आपको लाइव दिखाते हैं कि कैसे रिकोर्डिंग होती है कैसे हम कुछ मुझी बनाते हैं और शुबंभाई हमारे गाएंगे उसमें तो आपको अब हम दिखाएंगे कि एक सौंग कैसे रिकोर्ड होता है कितना टाइम लगता है और क्या क्या परसीजर है सब कुछ दिखाएंगे यार बस आप वीडियो को पूरा देखना भाईयों सब कुछ सेटप त्यार है साउंड त्यार है भाई त्यार है और इसमें गिटार रिको सब्सक्राइब कर देखेंगे, अफ़ी बताते हैं उनको जब होड़ा, ओके छेख कर दो हम तेनो वी चखाबादे नितगल वकड़ी पॉनिया मैं तेनो दस नही सक दी तेनो किना चानिया तो भाईयों पिछे चल रही है अभी एडिटिंग और बने रही है वीडियो के अंड तक आपको एंड में गाना सनाएंगे वाईज, सौंग हो गया है त्यार अपना वोकल रिकोर्ड हो चुके है अब मैंने हलकी सी मिक्स करके थोड़ा सा मिक्स करके कर दिया है त्यार अब आपको सुनाते हैं देखते हैं कैसा बना है तो चलो भाईयों सुनते हैं भाईय ने गाना कर दिया त्यार तो चलिए फिर सुनते हैं शुरू करते हैं अपने जजबातां वाले को के लाए जाननी तेरे हिजरच सड़ दियां वे तैन्नू मग दियां वे उगणा नाल तेरा ना दिल ते वानियां तैन्नू विच्च खाबादे हिति गल पकडी बोनियां वे तन्नू दस नहीं सक दी तन्नू कि ना चोनियां तो मच्च अब भाई से कोष्टिन है कि आपने भाई कितने टाइम लगा आपको इस्टूडियो तियार करने में मुझे वाई ये तीन साल लगे सक बढाणे में अभी। अब है उसे मैंने एक्दम से सारा समाने डाल लिया कि एक मिहने मयंने में मैंने स्टूडियो तैयर कर दिया मुझे एक om 13 साल लगे खुद शोस फगया करके उसे झो पयमोराई रा करके घु तो भाई आप बच्पन से गा रहा है क्योंकि जब मैं तो बहुत छोटा था हूँ अभी नहीं तो मतलब इनकी जो मैंने एक बार स्टेटस लगा थे नहीं तो उसमें ना इनकी फोटोस बगारा थी तो यह बच्पन से ही गा रहे हैं तो मैं देख रहा था तो आज उसी की मेनत ही है आप देख सकते हैं बाई की मेनत है आज आज आपका अपना खुद का स्टूडियो है तो मेरी तरफ से बाई आपको बहुत बहुत बढ़ाई बगवान आपको और भी आदर रख तो दोस्तों यह है जिसमें सिंगर खड़ा हो के सौंग आता है न यह वो रूम है और यह अंदर से कुछ अचा यह भी त्यार हो रहा है यार इतने टाइम लगेगा तो इसलिए रिकॉर्डिंग अभी उदर ही चलती है तो दोस्तों बहुत मज़ा है आज और भाई ने हमें सौंग रिकॉर्ड करके दिखाया तो मुझे तो भाई के गाने बहु जाके भाई का चैनल देखो सब्सक्राइब कर लो और मिलते हैं किसी और व्लोग में किसी और जगह पर तो प्लीज भाई के आठ सौंग्स आ रहे हैं अल्बम आरिया पूरी बहुत प्यार देना मैं हर सौंग का अपने डिस्क्रिप्सिन में वीडियो की डिस्क्रिप्सिन म तो भाई मिलते हैं किसी और लोग में प्तुश के लोग में रहा हैं किसी और लोग में और लोग में पाल।